मागमास के सुकलुपक्ष की अस्टिमी को भीस्म अस्टिमी कहते हैं। धर्म सास्त्रों में इस दिन भीस्पितामा ने सूरी के उत्रायड होने पर अपने प्राड को त्यागा था। इस दिन प्रतेक हिंदू भीस्म पितामा के निमित कुस तिलवा जल लेकर तरपर करता है। मानिता है कि इस दिन उरत करने से सुसंसकारी संतान की भी प्राप्ति होती है। इस दिन पितामा भीस्म के निमित्तर पड़ करने से व्यक्ति के सभी पाप नस्ठ हो जाते हैं और पित्रदोस का निवारण होता है मानिता के अनुसार जो लोग उत्तराण में अपने प्राड त्याकते हैं उनको जीवन मृत्यू के चक्र से चुटकारा मिल जाता है और मोश को प्राप्त करते हैं तो आए जानते हैं भीस्म अस्टिमी तिथी मूरत महत्व और पूजा विधी के बारे में साल दोहजार तेईस में भीस्म अस्टिमी 28 जनवरी दोहजार तेईस दिन सनिवार को है मद्यायन का समय सुबे 11 बच के 30 मिनट से दुपैर 1 बच के 49 मिनट तक कुलावदी 2 गंटे 9 मिनट की अस्टिमी तिथी का प्रारम 28 जनवरी 2023 को सुबे 8 बच के 43 मिनट से और अस्टिमी तिथी की समापती 29 जनवरी 2023 को सुबे 9 बच के 5 मिनट पर 20 अस्टिमी का महत्व मानेता के अनुसार 20 अस्टिमी का वरत जो कोई व्यक्ति करता है उसके सबी पाप दूर होते हैं पित्र दोस्ट से मुक्ति मिलती है इस दिन 20 पितामा का उतर पर जल कुस और तिल से किया जाता है स्रीमत भगवत कीता में बताए गया है कि किस तरह अर्जुन के तीरों से घायल होकर महा भारत के युद में जक्मी होने के बावजूद 20 पितामा 18 दिन तक मुत्यू सेया पर लेटे थे इसके बाद उन्होंने माक सुक्ल अस्टिमी तिति को चुना और मुक्ष को प्राप्त किया आये जानते हैं भीर्स अस्टिमी व्रत की विदी इस दिन साधा को किसी पवित नदी में स्नान करना चाहिए बिना सिले वस्तर धारड करने चाहिए इसके बाद दाहिने कंदे पर जनियुधारड करें जनियुधारड नहीं कर सकते तो दाहिने कंदे पर गमच्छा जरूर रखें गमच्छा रखने के बाद हाथ में तिल और जल ले और दक्षिर की और मुक्कले इसके बाद इस मंत्र का जाप करें मंत्र जाप के बाद दिल और जल के अंगूठे और तरजिनी अंगूली के मद्धि भाग से हुते हुए पात्र में छोड़े इसके बाद जने विया गमचे को बायकंदे पर डाले और गंगा बुत्र भीस्म को अर्थ दे अब भीस्मितागमा का नाम लेते हुए सूरी को जल सकते इसके बाद तरपड़वाले जल को किसी पवित्र व्रक्ष या बर्गत के पेर पर चड़ा दे अंत्र में हाथ जोड़कर भीश्मितामा को प्रडाम करके अपने पित्रों को प्रडाम करें